दोस्तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि आप अपने सफेद हो रहे बालों को जड़ से काला कैसे कर सकते हैं गरेलू तरीके से यानि के घर पे ही आप कुछ ऐसी चीजों से एक नुस्खा बनाएंगे और उसके इस्तिमाल से आपके सफेद बाल जो है सारे काले हो जाएंगे तो सबसे पहले चीज जो हम इस रेमेडी में यूज करेंगे वो है काफी पॉडर तो आपकिसी भी ऐच्छी ब्रांड का काफी पॉडर ले लीजिए तो इसमें हम लेंगे आदा चमच कॉफी पॉडर कॉफी पॉडर हमारे सफेद बालों को जर्सी काला करने में बहुत ज़ादा हेल्प करता है और इसके बाद में हम लेंगे इसमें ऐलो विरा जेल तो आदे चमच ही हम इसमें ऐलो विरा जेल लेंगे तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा अच्छे से और सारी चीज़े आपको बहुत आसानी से मिल जाएंगी उसके बाद में हम इसमें लेने वाले हैं एलम जो हमारे फिट करी जो होती है जिसको हम फिट करी बोलते हैं यह हमारे बालों के लिए बहुत ही जाधा होती है बालों में किसी भी तरीके का इंफैक्शन और वो उसको दूर करती तो इसका आपको पॉर्डर बना लेना है और यह देखिए मैंने पॉर्डर बना के रखा हुआ है तो इसको भी हम थोड़ा सा लेंगे और इसमें डाल लें हैं और हम अच्छे से Eck research कर लेते हैं तो देखिए ऐसी तरी चीज़ों को में सौरी चीज नियाज्रिय आप इन चीज़ों से तो वह हमेशा जड़ से ही स्टार्ट होते हैं वीत मंसे से नहीं होते हैं पहले जड़ से सफेद होते आएंगे और सीड़ 생न अधीक से टहुश być हो जाएंगे तो देखें इस तरीकिटे आपको मसाज करना है और इसको आप 5-7 घंड़े के लिए छोड़ दीजिए नहीं तो आप पूरी राद भी इसको लगा सकते हैं जब यह सूख जाएगा तो आपको ऐसा लगेगा कि बालों में कुछ भी नहीं लगाया है तो इस तरीके से लगाने के बाद आप मॉर्निंग में उटके बालों को वर्श कर लें और ऐसा करने से आप देखेंगे आपके सफेद बाल जो हो रहे हैं वो जड़ते काले होना स्टार्ट हो जाएंगे और बहुत ही बढ़िया नुस्खा है यह आपके सफेद बालों को काला करने के लिए तो आपको वीडियो मारा कैसा लगा हमें जरूर बताएए मिलते हैं नई वीडियो में ने निस्खे के साथ